एगाइस, वेलकम बैक मैं यूटूब चैनल दोस्तू, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अपने मोबाइल के कीबोड पे अपना फोटो या किसी का भी फोटो वैसे लगा सकते हैं अगर आप भी चाहते हैं मोबाइल के कीबोड पे अपना फोटो लगाना या किसी का भी फोटो लगाना तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें मैंने इस वीडियो में बहुत ही कम समय में आपको मुबाइल पे कीबोर्ड लगाने का असान तरीका बताया हुआ है तो आप वीडियो को लाश टक जरूर देखें तो चलिए बीना किसी वगवास के सुरू करते हैं आपने मुबाइल के कीबोर्ड पे फोटो लगाने के लिए सिंप्ली हमें वाटसप पे चले जाना है वाटसप पे जाने के बाद किसी का भी चार्ट बॉक्स खोल लेना है यहाँ खोलने के बाद यहां पे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा तो शिंपली यहाँ इमोजी के बगल में यहाँ कौर्णर पर लेफ्ट साइड में यहां कुछ ऐसा देखने को मिलेंगे तो simply हमें यहां पर प्रेस करना है प्रेस करते ही यहां में बहुत सारे option देखने को मिलेंगे जैसे language, themes, front, number row, text reading, clipboard, sound vibration इसके अलावा बहुत सारा तो हमें keyboard पर अपना photo लगाने के लिए simply हमें यहां themes पर जाने के बाद यहां है देखिए हमें कुछ ऐसा interface मिलेगा है यहां प simply यहां से आप प्रेस करेंगे तो यहां से हमें gallery में चले जाएंगे फिर यहां से जो भी आप चूछ करना चाहते हैं तो यहां से चूछ करके लगा सकते हैं देखिए यहां से आप पर जर्स इसे कर सकते हैं जितना आप यहां से जो line दिया हुगा है आपके keyboard में उतना ही द साथ करना चाहते हैं तो यहां कॉस्टमाइज कर सकते हैं और कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा इसमें से आप इफेक्ट में जा सकते हैं इसके फ्रॉंट स्टाइल में जा सकते हैं कैसा फ्रॉंट रखना चाहते हैं यहां इस्टीकर सब लगा सकते हैं तो सिंपली हमें य तो simply यहां से हमें save कर देना है, save करते हैं यह कुछ देरों में यहां प्यांज save हो चुका है, देखिए हमें ऐसा कुछ save करना था हमें हो गया है, इसके अलामा आपकर चाहते हैं आप कि normal सा कुछ ऐसा background या कुछ भी देखने को मिले, तो simply आप फिर से जाएंगे themes में, themes में जा में बताएं आगे आपको कौन सी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, मिलते हैं नई एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाए